और bjp प्रवक्ता Sambit patra इस वक्त जम्मू कश्मीर के गुपकार अलायंस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सीधे चलते हैं।
यह प्रेस कॉन्फ्रेंस देश के हित के लिए है कि किस प्रकार कुछ ऐसी पॉलिटिकल पार्टी हैं जो लगातार, और हम ये कई वर्षों से देख रहे हैं कि देश के लिए अहित सोचते हैं और देश के हित के लिए कभी चिंता नहीं करते हैं। बंधुगण, ये हम सब के लिए खुशखबरी है कि जम्मू और कश्मीर में article 370 के एब्रोगेशन के बाद जिस प्रकार से पंचायती राज एक्ट में संशोधन करके डीडीसी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव हो रहे हैं और वो पहली बार हो रहे हैं, ये अपने आप में नरेंद्र मोदी जी का जो सपना है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, उसके माध्यम से किस प्रकार डेवलपमेंट और विकास जड़ों तक पहुंच सके, और खास करके उस जम्मू कश्मीर में जहां कई वर्षों तक अनुच्छेद 370 के कारण डेवलपमेंट नहीं पहुंच पाया था, कुछ वर्गों के साथ एक तरह से अलगाववाद का रुख अपनाया गया था, चाहे वो दलित हो चाहे वो महिला हो, तो वहां डेवलपमेंट कैसे पहुंचे, डीडीसी के चुनाव हो रहे हैं। और हमने यह भी देखा कि जहां भारतीय जनता पार्टी डीडीसी का चुनाव लड़ रही है, वहीं people alliance for Gupkar declaration, ये जो gupkar declaration का एक अलायंस है, वह भी चुनाव लड़ रहा है। कल Congress पार्टी के जम्मू कश्मीर के अध्यक्ष गुलाम अहमद मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह जानकारी दी कि जो 10 पार्टी ये गुपकर अलायंस में हैं और मिलकर चुनाव लड़ेंगे डीडीसी के, उसमें Congress पार्टी भी शामिल है। ये जो गुपकर अलायंस है उसमें Congress पार्टी भी शामिल है और Congress पार्टी का एक ही एजेंडा, एजेंडा है, अनुच्छेद 370 को वापस लाना। बंधुगण, आपको जानकर आश्चर्य होगा, कल Congress पार्टी के अध्यक्ष, जम्मू कश्मीर के अध्यक्ष सोनिया जी और राहुल जी के कहने पर जिस प्रकार फारूक अब्दुल्ला जी से मिले और जो स्टेटमेंट जारी किया गया, उसमें एक लाइन लिखा गया है, मैं पढ़ता हूं, to defeat those who have been forcefully implementing the laws in union territory, कि ये जो गुपकर अलायंस है उसका मुख्य उद्देश्य है कि जो लोग बाध्यतम फोर्सफुली जम्मू कश्मीर में कानून को थोप रहे हैं, उन शक्तियों को हराना है। मैं सोनिया जी से और राहुल जी से पूछना चाहता हूं, क्या मतलब है इस वक्तव्य का? फोर्सफुली इंप्लीमेंटिंग किसके कानून है? ये कोई चाइना के तो कानून नहीं है, ये कोई पाकिस्तान के तो कानून नहीं है, यह कानून किसका है? यह कानून हिंदुस्तान का है। कौन बनाता है यह कानून? हिंदुस्तान की जनता की प्रतिनिधि इन कानूनों को हिंदुस्तान के सर्वोच्च मंदिर जो डेमोक्रेसी का है, लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर जो है, पार्लियामेंट में बैठ करके विचार विमर्श करके लोकतांत्रिक तरीके से यह कानून बनाती है।
चलिए आगे हम छोटे से ब्रेक के बाद आज की बड़ी खबर का रुख करेंगे। बिहार में अब से थोड़ी देर बाद शाम साढ़े चार बजे शपथ ग्रहण समारोह होगा। बिहार कैबिनेट में कौन कौन से चेहरे होंगे शामिल, डिटेल ब्रेक के बाद।